नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Nk, आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ। मित्रों, आज हम बात करेंगे Multilingualism पर, बहुभाषावाद। ये हमारी पांचवी यूनिट का लास्ट पॉइंट है और इसके बाद एक अंतिम यूनिट हमारी रहेगी जिसका नाम होगा मेथड ऑफ इवेल्युएशन। आज की क्लास देखने से पहले, इससे पहले वाली जो क्लास थी जिसमें हमने बात की थी रोल ऑफ होम लैंग्वेज, वो क्लास आप ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है इन दोनों से लिंक करता हुआ कोई प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाए। बाकी सारे वीडियोस अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, आप उसमें जाके सीक्वेंस के साथ सारे वीडियोज़ को देखें और ख़ुद का भी एक माइंड सेट करेंगे, हाँ यार इतना पढ़ने के बाद हम अब बेहतर करने की ताकत रख पाएंगे। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं होम लैंग्वेज पर और इसके बाद हम बात करेंगे Multilingualism पर। तो बेसिकली छोटी सी बात हमने की थी कि होम लैंग्वेज को हम मदर टंग कहते हैं, नेटिव लैंग्वेज है, हमारी फर्स्ट लैंग्वेज है, एक बच्चा उसे नेचुरल वे में एक्वायर करता है, ये हम बात की थी। और पांच मैंने रीज़न बताए थे कि एक बच्चे को लेकर क्या रोल है होम लैंग्वेज का, है ना। तो उसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि एक बच्चा यदि होम लैंग्वेज से नई लैंग्वेज को सीखता है तो उसका कोग्निटिव ग्रोथ है वो बढ़िया तरीके से होता है, बेहतर होता है। दूसरा मैंने आपको ये बताया था कि मातृभाषा जो होती है वो बच्चे को उसके कल्चर से जोड़ के रखती है, ये मोटा मोटी पॉइंट में आता है। तीसरा मैंने ये आपको बताया था कि जो हमारी नई लैंग्वेज होती है उसको सीखने में हमारी मदर टंग होती है वो इन्हेंस करती है, मतलब हेल्प करती है, ये बात हमने की थी। और चौथा मैंने बताया था कि ओवरऑल जो हमारी लर्निंग है, ओवरऑल जो लर्निंग है उसको मतलब ईजियर बनाती है, आसान बनाती है, सक्सेसफुल बनाती है। तो ये कुछ कॉमर्शियल बेनिफिट भी होते हैं, ये हमने पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर लिए थे। अब देखिए Multilingualism क्या है, सिंपल सा आप समझिए, आप एक से अधिक भाषाएं बोल सकते हैं, एक से अधिक कितनी भी भाषाएं आप बोल सकते हैं, तो आपको बोला जाता है मल्टीलिंगुअल पर्सन। क्या एक टीचर को Multilingualism यानी मल्टीलिंगुअल होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। क्यों होना चाहिए, इस पर हम बात करेंगे। मेन मोटिव ये है कि इसमें से प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे। हमारे सिलेबस में आपने गौर से देखा होगा, लिखा है role of home language multilingualism. एक Multilingualism का रोल क्या है, वो टीचर के रिस्पेक्ट में भी हो सकता है, वो बच्चे के रिस्पेक्ट में भी हो सकता है। अब जो बच्चे के रिस्पेक्ट में होगा, एक बच्चा यदि मल्टीलिंगुअल होगा तो उसमें कौन-कौन सी दक्षताएं होंगी, वो तो एक होम लैंग्वेज में हमने जितनी दक्षताएं पढ़ी थी वो सेम ही है। टीचर के लिए क्या है, एक टीचर मल्टीलिंगुअल होता है तो उसके लिए वो क्या चीज़ है, वो उसे किस रूप में देखता है, उसे क्लासरूम में उसे किस रूप में लागू करना चाहिए, ये है टॉपिक।
और लंबी चौड़ी बात नहीं, आप इतनी सारी, बहुत सारी, हाँ मैं भी कहता हूँ कि बहुत सारा आपको पढ़ना चाहिए, लेकिन समेटना आपको शॉर्ट में है, क्योंकि आप गहराई से एक बार पढ़ सकते हो, दो बार पढ़ सकते हो, लेकिन निचोड़ जो है वो आपके साथ हमेशा रहेगा, और जब जब आप उस निचोड़ को पढ़ोगे तो आपको उस गहराई का एहसास होता रहेगा। तो मोटी मोटी चीज़ें मैंने लिखी हैं, जैसे ये लाइन मैंने लिखी है विकीपीडिया पे एज टी कैसे लिखी है, हो सकता है जिसे मल्टीलिंगुअल के बारे में आपको डेफिनेशन पूछ ली जाए तो एज टी कैसे आपके एज टी मिलेगा। क्या? The ability of individual speaker और a person who can speak multiple language is known as polyglots multilingual. एक एबिलिटी है, एक योग्यता है, प्रत्येक व्यक्ति की एक योग्यता है, यदि वो मल्टीपल लैंग्वेज को बोल सकता है। मल्टीपल लैंग्वेज, लैंग्वेज का मतलब क्या है? एक से अधिक, सेवरल, एक से अधिक भाषाओं को यदि वो बोल सकता है तो उसे हम कहते हैं मल्टीलिंगुअल। और दूसरा इसका नाम भी दे रखा है विकिपीडिया पे, पॉलीग्लोट्स। ये महत्वपूर्ण बिंदु है, बहुत महत्वपूर्ण है पॉलीग्लोट्स, याद रखना, ये लाइन भी आपको याद रखनी है। एक एबिलिटी है, प्रत्येक पर्सन की एक ऐसी एबिलिटी है, यदि वो पर्सन एक से अधिक भाषाओं को बोल सकता है, एक से अधिक भाषाओं को बोल सकता है, तो उससे हम मल्टीलिंगुअल कहेंगे। दूसरा नाम इसका पॉलीग्लोट्स है, पॉलीग्लोट। बात एक ही है, पॉली किसके लगता है? पॉलीमर है, एक से अधिक एकल इकाइयों को हम पॉलीमर कहते हैं ना, एक, एक से अधिक एकल इकाइयाँ मिलती है उसको हम पॉली नाम देते हैं, तो वही है पॉलीग्लोट कह दिया। और मल्टी का, मल्टीलिंगुअल का मतलब क्या है? मल्टी का मतलब क्या है? मल्टी का मतलब क्या है? टू और मोर, या फिर मैं ऐसे कह दूं कि एक से अधिक, क्योंकि एक होगा उसको तो हम नाम देंगे मोनो। मोनोथोम्स भी हमने पढ़ी थी, सिंगल स्वर होता है उसको हम मोनोथोम्स कहते हैं, डबल स्वर मिलके बनाते हैं उसको डिप्थोम्स कहते हैं। सिंगल होगा उसको तो हम मोनो ही नाम देते हैं, मोनोलिंगुअल हो सकता है वो, चाहे किसी के भी लगा लीजिए। अच्छा, दो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? बाईलिंगुअल। बाई का मतलब ही दो होता है, बाईलिंगुअल। बाईलिंगुअल मेथड भी है फर्स्ट लेवल में, फर्स्ट लैंग्वेज में, सी जे डॉडसन वाला, ठीक है। और एक से अधिक है, कितनी भी हो जाए, दो हो जाए, दो को भी हम कह सकते हैं मल्टीलिंगुअल कह सकते हैं। एक से अधिक है, एक से अधिक कितनी भी भाषा यदि आप जानते हैं उसको हम बोलते हैं मल्टीलिंगुअलिज्म। एनसीएफ 2005 मल्टीलिंगुअलिज्म के बारे में क्या कहता है एज ए टीचर के रूप में? मैंने आपको होम लैंग्वेज के बारे में बताया था कि एनसीएफ खुद इस बात के रिकमेंडेशन करता है कि जो प्राइमरी लेवल तक के बच्चे होते हैं उसका एजुकेशन उसकी मदर टंग में होना चाहिए, ताकि बच्चे का कॉग्निटिव ग्रोथ बेहतर तरीके से हो, बहुत सारी चीज़ों के बारे में वो सोच पाए।
तो Multilingualism के बारे में भी एनसीएफ ये कहता है कि ये एक टीचर के लिए क्या है, रिसोर्स है, एक स्रोत है, एक एसेट है, संपत्ति है, एक टूल्स है, जिसे वो क्लासरूम में एज ए स्ट्रेटेजी के रूप में, एक रणनीति के रूप में काम में ले सकता है। कैसे? मान लीजिए आप इंडिया से बाहर किसी एक ऐसे विद्यालय में चले जाते हैं और वहाँ आपको नॉलेज बहुत है, क्लास में आप पढ़ा रहे हैं और वो बच्चे को समझ ही नहीं आ रहा। इसलिए समझ नहीं आ रहा कि आपको नॉलेज कम है, नहीं, वो इसलिए समझ नहीं आ रहा क्योंकि आपकी लैंग्वेज वो बच्चे समझ ही नहीं पा रहे। और जब तक एक टीचर और स्टूडेंट के बीच इंटरेक्शन बढ़िया तरीके से नहीं होगा, टीचिंग इतनी प्रभावी नहीं होगी। और Multilingualism क्या है, अपनी टीचिंग को इफेक्टिव बनाना है, इन्हेंस करना है ताकि हमारा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस और बेहतर हो सके। यदि आप एक मल्टीलिंगुअल पर्सन हैं, यदि आप एक मल्टीलिंगुअल टीचर हैं, तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज में उन बच्चों के डाउट्स, उन बच्चों को समझाने का यदि आपके पास स्रोत है एज ए स्ट्रेटेजी के रूप में, तो वहाँ पर आपकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस और बेहतर हो सकेगी। ये काम करती है आपकी Multilingualism. इसलिए कहते हैं कि एक टीचर को मल्टीलिंगुअल होना चाहिए ताकि बच्चों को उनकी लैंग्वेज में सिखाया जा सके, ताकि बच्चे बेहतर सीख सकें और हमारा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस और बेहतर हो सके। ये है, इतनी चीज़ आप समझ आते हो तो यही घूम फिर के आता रहता है। मेन मोटिव चीज़ यही है। प्रश्न आता है, क्या Multilingualism एक टीचर के लिए बैरियर है क्या? बिल्कुल भी नहीं है, बाधा नहीं है। मैंने कुछ सिनोनिम लिखे हैं, जैसे बैरियर का मतलब भी वही होता है, बाधा। हिंड्रेंस, किसी प्रकार का कोई हिंड्रेंस भी नहीं है, हैंडीकैप भी नहीं है, ऑब्स्टेकल भी नहीं है, किसी प्रकार का कोई रब नहीं है, हर्डल भी नहीं है। मतलब किसी प्रकार की कोई रुकावट, कोई एक प्रकार से बाधा हम नहीं कह सकें। मल्टीलिंगुअल पर्सन है, ये आपका बेनिफिट है। हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं जो उसे अफवाहों के रूप में, एक मिथक के रूप में भी मानते हैं कि यदि आपके पास एक मल्टीलिंगुअल, आप एक मल्टीलिंगुअल पर्सन हैं, आप एक से अधिक भाषाओं को जानते हैं और नई भाषाओं को सीखते हैं, तो आपकी जो पुरानी लैंग्वेज है वो आप भूलने लग जाते हैं। ये एक सिर्फ एक मिथक है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि आप अपनी संस्कृति है, कल्चर है, उससे हट जाते हैं। तो लोगों की धारणाएं हैं वो कुछ हद तक सही हैं, कुछ हद तक गलत हैं, लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। हाँ, एक हम कह सकते हैं, आप यदि मल्टीलिंगुअल पर्सन हैं तो जैसे हम बातचीत करते हैं तो वहाँ एक कन्वर्सेशन में हम कह सकते हैं, थोड़ा सा हम बाधा के रूप में ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे को पाँच से अधिक भाषाएं आती हैं, जैसे मैं किसी से इंटरेक्शन कर रहा हूँ तो हो सकता है मेरी पांचों भाषाओं में से कौन सी भाषा का वर्ड कब प्रोड्यूस कर दूँ मैं, ताकि वो बच्चे को समझ ही ना पाए, क्योंकि मैंने एक से अधिक भाषाएं सीख रखी हैं तो ऐसा नहीं है कि मैं जिस भाषा में, जैसे मैं इंग्लिश में बात कर रहा हूँ तो हो सकता है मेरे को गुजराती का कोई वर्ड निकल के आ जाए तो कन्वर्सेशन में थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन पॉजिटिव पॉइंट बहुत हैं, इन्हेंस होता है सब चीज़ों में। कॉग्निटिव ग्रोथ है, डाइवर्जेंट थिंकिंग है, कॉन्फिडेंस भी आता है, बच्चे को भी आता है, आप एक से अधिक भाषाएँ बोलते हैं सबको कॉन्फिडेंस आता है। तो ये चीज़ें हैं। तो मेरे ख्याल से इतना ही आपको लिखना है और इतना ही आपको समझना है, समझने वाला बिंदु इतना ही है। कुछ भी नहीं पढ़ा है हमने, बिल्कुल एक समझा है, एक इमेज सेट की है कि यदि एक पर्सन एक से अधिक भाषाओं को बोलता है तो उसे हम क्या कहते हैं, मल्टीलिंगुअल कहते हैं, या इसे हम नाम देते हैं पॉलीग्लोट्स का। ये सिंपल बातें हैं और मुझे नहीं लगता कि यहाँ से कोई प्रश्न पूछेगा। सब लोग जानते हैं, एक भाषा को जानता है उसको मोनोलिंगुअल कहते हैं, दो भाषाओं को बाइलिंगुअल कहते हैं, एक से अधिक को हम मल्टीलिंगुअल कहते हैं। समझने वाले बिंदु हैं, कोई यहाँ से प्रश्न भी नहीं बने। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, एबिलिटी है एक। इसके बाद एनसीएफ इस बात की रिकमेंडेशन करता है, टीचर के रूप में एक रिसोर्स मानता है, स्ट्रेटेजी मानता है, एसेट मानता है, ठीक है, किसी प्रकार का कोई हिंड्रेंस, बाधा नहीं है। अब देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ 10 प्रश्न मैंने लिए हैं, 5 प्रश्न मैं आपको करवाऊंगा और अगले 5 प्रश्न आपको खुद करने हैं, कमेंट सेशन में आंसर रखने हैं और इन सभी के उत्तर में पिन कर दूंगा ताकि आप अपना सही उत्तर देख सकें। और यदि आप इन इस टॉपिक के 10 प्रश्न कर लेते हैं तो ज़्यादा इधर उधर भटकने भटकने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण 10 पॉइंट मैंने लिए हैं, 10 बिंदु लिए हैं, ऐसा समझ लीजिए। 10 प्रश्न वहीं घूम फिर के आते रहते हैं। पहला प्रश्न, Multilingualism is a classroom need to be understood by the teachers. एक टीचर्स के लिए मल्टीलिंगुअलिज्म किस रूप में आप देखते हैं? पहला है एन एसेट रिसोर्स, दूसरा है हैंडीकेप हिंड्रेंस, तीसरा है प्रॉब्लम, चौथा है प्रॉब्लम सिस्टमेटिक इश्यू। तो देखिए इस पर हम बात भी कर चुके हैं और इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर एक। क्लासरूम में मल्टीलिंगुअलिज्म क्या है? एक एसेट है एक टीचर के लिए, एक उपकरण है, एक स्रोत है, है ना, एक टूल्स हम कह सकते हैं, संपत्ति कह सकते हैं। किसी प्रकार का कोई हिंड्रेंस नहीं है, हैंडीकेप बाधा नहीं है, प्रॉब्लम नहीं कह सकते, सिस्टमेटिक है लेकिन इश्यू नहीं है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। दूसरा सेकंड प्रश्न लेते हैं, Multilingualism as a resource mean. Multilingualism को रिसोर्स मानने का अर्थ क्या है, मतलब रिसोर्स क्यों मानते हैं? पहला option, using the language of learners as a strategy in school.
दूसरा है लर्निंग मैनी लैंग्वेज, तीसरा है प्रमोटिंग ऑफ लैंग्वेज और चौथा है लैंग्वेज टीचिंग मैनी लैंग्वेज। देखिए ये कह रहा है कि Multilingualism को स्रोत एक रिसोर्स मानने का कारण क्या है, रिसोर्स का मतलब क्या है? तो सिंपल सी बात है, using the language of learners as a strategy in school. बच्चों की जो भाषाएँ हैं उसके अकॉर्डिंग स्कूल में एक टीचर को एक रणनीति बनाना, एक स्ट्रेटेजी बनाना, ये मुख्य उद्देश्य होता है Multilingualism का। एक टीचर के लिए वो स्ट्रेटेजी तैयार कर सकता है, रिसोर्स के रूप में मानता है। तो इसका सही उत्तर क्या रहेगा? Option number A is the बिल्कुल राइट आंसर। अगला तीसरा प्रश्न है, the ability to communicate in several different language. एक योग्यता किसकी? कम्युनिकेट करने की एक से अधिक भाषाओं की। आप डिफरेंट भाषाओं को, एक ही मैटर को आप डिफरेंट भाषाओं में कम्युनिकेट कर पाते हैं, आप कम्युनिकेशन कर पाते हैं, बता पाते हैं बच्चों को, एक लैंग्वेज को अनेक भाषाओं में आप उसको आ, मतलब प्रोड्यूस कर पाते हैं। तो ये क्या है? Multilingualism है, पॉलीग्लोट्स है, मोनोलिंगुअलिज्म है, या फिर ए और बी हो जाएगा। तो बिल्कुल मैंने आपको बता रखा है, इसको हम Multilingualism भी कहते हैं और इसको हम पॉलीग्लोट भी कहते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चौथा प्रश्न, Which of the following is a benefit of M L? M L का मतलब मैंने शॉर्ट लिख दिया है Multilingualism, कि इन चारों में से बेनिफिट क्या है Multilingualism का। अब देखो मैंने मैं इसका पॉइंट लिख के ऊपर लिखा भी सकता था कि इससे मेमोरी पावर बढ़ता है, लेकिन ये पॉजिटिव बातें हैं, आप खुद समझ सकते हैं। आप एक से अधिक भाषाएँ बोलते हैं, एक बच्चा एक से अधिक भाषाएँ बोलना सीख जाता है तो सिंपल सी बात है उसका माइंड तो ज़बरदस्त होगा ही, वरना तो एक भाषा भी हमें नहीं याद पाती। हम बचपन से सीखते आ रहे हैं, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला में भी हम बात करते हैं, जैसे हमें संस्कृत भी पढ़ते हैं, इंग्लिश भी पढ़ते हैं, हिंदी भी पढ़ते हैं, कितनी याद है हमें, है ना। तो एक से अधिक भाषा यदि कोई बोल सकता है तो सिंपल सी बात है उसका मेमोरी तो ज़बरदस्त है ही, ये इंप्रूव करता है मेमोरी पावर को, बिल्कुल सही बात है। पॉजिटिव बातें उसके बेनिफिट के रूप में हम लेंगे। It provides early exposure to diversity to children, बिल्कुल सही बात है। तीसरा है it will be help get high income job, देखो, और चौथा है बोथ ए एंड बी। ये जो बात है ना, ये जो बात, ये कुछ हद तक बात सही नहीं है, बिल्कुल ऐसा भी नहीं है कि ये बिल्कुल गलत भी है, क्योंकि आप एक से अधिक भाषाएँ जानते हैं तो आप जॉब कर सकते हैं।
जैसे हमारे गांव की बात कर लेते हैं या आपके गांव की बात कर लेते हैं, आपको अच्छी इंग्लिश आती है तो आप विदेश में अच्छा कमा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश चलती है, वहाँ का कम्युनिकेशन इंग्लिश में होता है और वहाँ के जो काम काज हैं वो आप बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। किसकी वजह से? आप एक अच्छे मल्टीलिंगुअल पर्सन हैं, आपको यहाँ की भी भाषा आती है, आपको अदर लैंग्वेज भी आती है। तो सिंपल सी बात है, आप जॉब तो कहीं भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि आप हाई इनकम जॉब ही उससे कर लेंगे। यहाँ पे ऑल ऑप्शन होता तो हम बात कर सकते थे, यहाँ पे ऑल कर सकते थे, लेकिन इन तीनों के अंदर बेहतर आंसर आपको देना है तो वो रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा। पांचों प्रश्न है कि multilingualism have strong positive correlation with divergent thinking, अपसारी चिंतन बिल्कुल सही बात है, पॉजिटिव बात है, कॉग्निटिव ग्रोथ बिल्कुल सही है, सोशल इंटरेक्शन बिल्कुल संप्रेषण वाली बात होगी और ऑल हो जाएगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। चौथा ऑप्शन हो जाएगा आराम से, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये छठा प्रश्न है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में रखना है। अब ऐसा नहीं कि सिंपल सिंपल मैंने करवा दिए, हार्ड वाले आप लोगों के लिए छोड़ दी, है ना, ऐसा नहीं सोचना है। प्रश्न की लैंग्वेज बड़ी है लेकिन प्रश्न बहुत शानदार है। पांच प्रश्न लिए तो शानदार ही लिए हैं और पांचों प्रश्नों के पढ़ के आप आराम से आंसर कर पाएंगे। Multilingualism as a resource in education aim, तो ये चार ऑप्शन है, इन चारों में से आप क्या आंसर करेंगे, क्योंकि मैं बता दूंगा तो आपका दिमाग वहाँ सोच नहीं पाएगा कभी भी। अब नहीं बताऊंगा तो आप खुद एक बार पढ़ोगे फिर समझोगे, वो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो इसका आंसर आप कमेंट सेशन में रखेंगे, उम्मीद कर रहा हूँ। ये सातवां प्रश्न है, which of the following is a myth about M L. Myth का मतलब होता है अफवाह, मतलब लोगों की अफवाह क्या है Multilingualism के बारे में। ये चार ऑप्शन। अगला है consider the following statement true वाला बताना है। ये चार ऑप्शन है और इन चारों में ट्रू आपको कौन सा लगता है इन सबको पढ़कर, ठीक है। आठवां प्रश्न हो जाएगा, आंसर आप रखेंगे उम्मीद कर रहा हूँ। और ये नौवां प्रश्न, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न भी आप लगा सकते हैं क्योंकि दोनों की बात कर ली, मदर टंग भी इसमें इंक्लूड कर दिया और Multilingualism भी बात कर दी। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है और इसका आंसर भी आप कमेंट सेक्शन में रखेंगे, उम्मीद कर रहा हूँ सही करेंगे। और आज का लास्ट प्रश्न ये रहेगा, choose the disadvantage of ML. चारों में से आपको आंसर करना है। तो ये आज की शॉर्ट एंड स्वीट क्लास थी। उम्मीद कर रहा हूँ कि इतनी क्लास आप पढ़ने के बाद इन सारे प्रश्नों के आंसर कर लेते हैं तो रियल में आपका ये टॉपिक बहुत ही शानदार है और इनसे बाहर आपको कोई प्रश्न नहीं मिलेगा। हकीकत कह रहा हूँ, यही प्रश्न घुमा फिरा के पूछ लिए जाएंगे। मैंने चीज़ें कम लिखी हैं लेकिन लिखी हैं उतनी बेहतर लिखी हैं। और आप भी कोशिश ये करिए हमेशा टॉपिक को गहराई से पढ़िए, लेकिन लिखना है, लिखने वाला काम बहुत कम रखिए।
तो आज की हमारी ये पाँच यूनिट कंप्लीट हो जाती है। कल से हम हमारी next unit method of evaluation पर हम बात करेंगे और ये पाँच यूनिट की पूरी पीडीएफ, इसका जो पूरा मैटर है शुरू से लेकर अंत तक, चाहे वो लैंग्वेज को लेकर हो, प्रिंसिपल को लेकर हो, सीएलटी अप्रोच को लेकर हो, होम लैंग्वेज को लेकर रहे या Multilingualism पर रहे, एक सीक्वेंस के साथ मैंने अलग से केवल एक फोल्डर में एक पूरी पीडीएफ तैयार की है। और वो इसलिए तैयार की है कि आप वीडियोज़ को तो एक बार ही देख पाएंगे, बार बार देखने की हिम्मत किसी के हाथ तक नहीं हुई और देखना भी नहीं चाहिए बार बार। लेकिन जो एक पीडीएफ रहती है लास्ट टाइम तक आप उस पीडीएफ का रिवीजन करके चले जाते हो तो आप बेहतर सीखते हो, आप भूलोगे नहीं उस चीज़ को। तो वो पीडीएफ मैंने मेरे खुद के ऐप पर अरेंज कर दी है एकदम बढ़िया तरीके से, चार्जेबल है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि उसका मिसयूज हो। बेहतर तरीके से मैंने बनाई है, कोई फ्री आपको देता होगा लेकिन यहाँ पे मैंने ना तो आज तक किसी को पीडीएफ दी है और दूंगा तो भी इसी वजह से दूंगा कि उसका मिसयूज ना हो। तो वो अभी मैं जानकारी अभी आपको नहीं दे रहा हूँ, काम चल रहा है, बेहतर तरीके से हो जाएगा तो आपको मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि अभी काम हो रहा है, हो सकता है अगले दो चार दिन में आपको उसकी जानकारी मिल जाए। Thank you so much, जुड़े रहिए। फिर से हमारी नेक्स्ट यूनिट पर हम चर्चा करेंगे जिसका नाम होगा मेथड ऑफ इवैल्यूएशन। तब तक के लिए have a nice day, शुक्रिया, बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई में व्यस्त रहिए।